जय हिंद दोस्तों, मैं सत्येंद्र आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel target with S K में। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि किसी भी एग्ज़ाम में प्रीवियस ईयर में आए हुए प्रश्नों का अपना एक महत्व है। इसी को देखते हुए मैं UPSSSC में पिछले वर्षों में आए हुए प्रश्नों की एक सब्जेक्ट वाइज श्रृंखला स्टार्ट कर रहा हूँ। आज हम प्राचीन इतिहास के UPSSSC में आए हुए पिछले वर्षों के प्रश्नों को पढ़ेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, हड़प्पा काल का इनमें से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था? ए ऑप्शन है लोथल, बी मोहनजोदड़ो, सी कालीबंगा या डी धौलावीरा। इसका सही आंसर है डी धौलावीरा। दूसरा प्रश्न है, मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ क्या है? ए पसंदीदा शहर, B mount of the dead, C रहने की जगह, डी एक बाजार क्षेत्र। इसका सही आंसर है B mount of the dead. तीसरा प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? ए सिंधु घाटी लोग कपास का उत्पादन करने वाले पहले थे। बी इन्होंने लकड़ी के बक्से में अनाज भंडारित किया। सी सिंधु घाटी सभ्यता पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, गुजरात, राजस्थान और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों को कवर करती है। डी सिंधु घाटी के लोग कुत्ते, बिल्लियों और घोड़ों को बड़े पैमाने पर पालते थे। इसका सही आंसर है ए सिंधु लोग कपास का उत्पादन करने वाले पहले थे। चौथा प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी? A Dayaram Sahni, B Rakhal Das Banerjee, C S R Rao या डी आर एस बिष्ट। इसका सही आंसर है सी एस आर राव। पांचवा प्रश्न है, सिंधु सभ्यता में घोड़े की अस्थियों का अवशेष कहाँ मिला है? A Banawali, B Chanhudaro, C Sutkagendor या डी सुरकोटदा। इसका सही आंसर है सुरकोटदा।
छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? A Kalibangan, B Ropar, C Pataliputra या डी लोथल। इसका सही आंसर है सी पाटलिपुत्र। सातवां प्रश्न है, उपनयन समारोह से क्या तात्पर्य है? ए बच्चों को एक औपचारिक नाम दिया जाता है, बी बच्चों को सूर्य और चंद्रमा के औपचारिक दर्शन कराए जाते हैं, सी बच्चों को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है या डी बच्चे का विवाह किया जाता है। इसका सही ऑप्शन है सी बच्चे को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है। आठवां प्रश्न है, सत्यमेव जयते महावाक्य कहाँ से उद्धृत है? पहला ऑप्शन है ए शतपथ ब्राह्मण से, बी ईशोपनिषद से, सी मुंडक उपनिषद से या डी महाभारत से। इसका सही ऑप्शन है सी मुंडक उपनिषद से। नौवां प्रश्न है, वेदों के गद्य प्रकरण को क्या कहते हैं? ए संहिता, बी ब्राह्मण, सी आरण्य या डी उपनिषद। इसका सही आंसर है बी ब्राह्मण। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान के सिद्धांत पर बल देता है? ए योग दर्शन, बी वेदांत दर्शन, सी सांख्य दर्शन, डी उपनिषद। इसका सही आंसर है डी उपनिषद। ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किस देवता की सर्वाधिक महत्ता का वर्णन है? A Varun, B Indra, C Agni, D Shiv. इसका सही आंसर है बी इंद्र। ऋग्वेद में इंद्र के लिए ढाई सौ तथा अग्नि के लिए दो सौ ऋचाओं की रचना की गई है। बारहवां प्रश्न है, प्राचीनतम वेद कौन सा है? ए ऋग्वेद, बी अथर्ववेद, सी यजुर्वेद या डी सामवेद। इसका सही आंसर है ए ऋग्वेद। निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातन ग्रंथ में अपराध और अपराधी का जिक्र आता है? ए अर्थशास्त्र, बी मनुस्मृति, सी न्याय मीमांसा या डी उपर्युक्त सभी। इसका सही आंसर है उपर्युक्त सभी।
शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण के ब्राह्मण मूल पाठ हैं। A Samaveda, B Atharvaveda, C Rigveda या डी यजुर्वेद। इसका सही आंसर है यजुर्वेद। ऋग्वेद में निहित गायत्री मंत्र किस देवता को समर्पित है? ए अग्नि, बी मारुत, सी इंद्र या डी सावित्री। इसका सही आंसर है डी सावित्री। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में निहित गायत्री मंत्र सविता सावित्री देवता को समर्पित है। इस मंडल की रचना विश्वामित्र ने की थी। ऋग्वेद में कुल दस मंडल हैं। सर्वाधिक प्राचीन पुराण कौन सा है? A Matsya Purana, B Vishnu Purana, C Narad Purana या डी वामन पुराण। इसका सही आंसर है ए मत्स्य पुराण। निम्न में से कौन सा उपवेद नहीं है? ए धनुर्वेद, बी शस्त्रशास्त्र, सी आयुर्वेद या डी योगवेद। इसका सही आंसर है डी योगवेद। वैदिक देवता इंद्र किसके देवता हैं? ए हवा के, बी तूफान के, सी वर्षा व चक्रवात के या डी अग्नि के। इसका सही आंसर है सी वर्षा व चक्रवात के। गौतम बुद्ध ने में धम्मचक्र प्रवर्तन सूत्र का उपदेश दिया। A Kapilavastu, B Lumbini, C Bodhgaya, D Sarnath. इसका सही आंसर है डी सारनाथ। उस स्थान का नाम बताएं जहां बौद्धों की मान्यता के अनुसार गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के बाद परिनिर्वाण प्राप्त किया। A Kaushambi, B Kushinagar, C Badaun या डी चित्रकूट। इसका सही आंसर है बी कुशीनगर।
पाली में बौद्ध ग्रंथों को आम आमतौर पर त्रिपिटक यानी थ्रीफोल्ड बास्केट कहा जाता है। इनमें से कौन सा त्रिपिटकों में से नहीं है? ए अधिधम्म पिटक, बी सुत्त पिटक, सी उपसाका पिटक या डी विनय पिटक। इसका सही आंसर है सी उपसाका पिटक। त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? ए जैनियों से, बी बौद्धों से, या सी सिखों से, या डी हिंदुओं से। इसका सही आंसर है बी बौद्धों से। भगवान बुद्ध की 200 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। ए कुशीनगर में, बी सारनाथ में, सी श्रावस्ती में या डी बामियान में। इसका सही आंसर है ए कुशीनगर में। बुद्ध को महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? ए बोधगया में, बी कुशीनगर में, सी राजगृह में या डी वैशाली में। इसका सही आंसर है बी कुशीनगर में। गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म के प्रवर्तक थे। इनके जीवन में घटित घटनाओं से संबंधित स्थल निम्नवत हैं। जन्म लुम्बिनी में हुआ, गृह त्याग राजगृह में, ज्ञान प्राप्ति बोधगया बिहार, मृत्यु जिसे हम महापरिनिर्वाण कहते हैं वो कुशीनगर में। किस स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया था? ए हुमायूं का मकबरा, बी महाबोधि मंदिर समूह, सी कुतुब मीनार या डी लाल किला परिसर। इसका सही आंसर है महाबोधि मंदिर समूह। ज्ञान प्राप्ति के बाद गौतम को किस रूप में जाना जाना जाने लगा? ए जिन, बी बुद्ध, सी ज्ञान या डी बोधि। इसका सही आंसर है बी बुद्ध। बोध गया एक महत्वपूर्ण बौद्ध तीर्थ केंद्र क्यों है? ए क्योंकि गौतम बुद्ध यहाँ पैदा हुए थे, बी क्योंकि गौतम बुद्ध ने यहाँ ज्ञान प्राप्त किया था, सी क्योंकि गौतम बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त करने के बाद यहाँ अपना पहला उपदेश दिया था, या डी क्योंकि गौतम बुद्ध ने यहाँ निर्वाण प्राप्त किया था। इसका सही आंसर है बी गौतम बुद्ध ने यहाँ ज्ञान प्राप्त किया था।
बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? ए कुशीनगर, बी सारनाथ, या सी अयोध्या, या डी वाराणसी। इसका सही आंसर है बी सारनाथ। बौद्धों के लिए उत्तर प्रदेश में स्थित सारनाथ क्यों महत्वपूर्ण है? ए भगवान बुद्ध ने सारनाथ में ज्ञान प्राप्त किया था, बी भगवान बुद्ध का जन्म सारनाथ में हुआ था, या सी भगवान बुद्ध का सारनाथ में महापरिनिर्वाण देहांत हुआ था, डी ज्ञान प्राप्ति प्राप्त करने के बाद भगवान बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था। इसका सही आंसर है डी ज्ञान प्राप्त करने के बाद भगवान बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था। मनुष्य जीवन का सर्वोत्तम ध्येय है कैवल्य, जिसका अर्थ है ए दूसरों को शिक्षा देना, बी दूसरों का अनुसरण करना, सी इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना, या डी दूसरों की सेवा करना। इसका सही आंसर है सी इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना। चौबीसवें जैन तीर्थंकर या अंतिम तीर्थंकर थे A Parshvanath, B Rishabhdev, C Mahavir, D Arishtanemi. इसका सही आंसर है सी महावीर। महावीर स्वामी जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे। यह चौबीसवें तीर्थंकर थे। महावीर स्वामी से पहले तेईस तीर्थंकर जैन धर्म में हुए। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव थे। महावीर स्वामी ज्ञान प्राप्ति के बाद महावीर कहलाए। इसका अर्थ होता है कि अपनी साधना में अतुल्य पराक्रम दिखाना। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ ने चार महाव्रत सत्य, अहिंसा, अस्तेय तथा अपरिग्रह का प्रतिपादन किया था। महावीर स्वामी ने ब्रह्मचर्य नामक पांचवा महाव्रत इसमें जोड़ दिया। पहले जैन तीर्थंकर कौन थे? A Mahavir, B Rishabh, C Parasnath या डी पद्मनाभ। इसका सही आंसर है ऋषभ, बी। जैन धर्म में तीन रत्न, जिसे हम त्रिरत्न के नाम से जानते हैं, उन्हें निर्माण का मार्ग कहा जाता है, वे क्या हैं? ए सही भाषण, सही ज्ञान और सही आचरण, बी सही विश्वास, सही ज्ञान और सही व्यवहार, सी सही विश्वास, सही पथ और सही आचरण, या डी सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण। इसका सही आंसर है डी सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण।
अशोक का सिंह चतुर्भुज स्तंभ शीर्ष में एक स्तंभ पर था। A Kannauj, B Gautam Buddh Nagar, C Sambhal या डी सारनाथ। इसका सही आंसर है डी सारनाथ। अशोक के प्रधान अभिलेखों में सबसे बड़ा शिलालेख है। ए ग्यारहवां, बी बारहवां, सी तेरहवां या डी चौदहवां। इसका सही आंसर है सी तेरहवां। अशोक के प्रधान शिलालेखों में तेरहवां शिलालेख सबसे बड़ा है, जिसमें अशोक के शासन के आठवें वर्ष होने वाले कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है। अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग पूर्वी प्रांत की राजधानी कौन सी थी? A Takshashila, B Pataliputra, C Ujjain या डी तोसली। इसका सही आंसर है डी तोसली। देव देवनामप्रिय नाम किसे दिया गया था? A Harsha, B Ashoka, C Kanishka या डी चंद्रगुप्त मौर्य। इसका सही आंसर है बी अशोक। अशोक को उसके अभिलेखों में देवनाम प्रिय संशोधित किया गया। भाब्रू अभिलेख में अशोक को प्रियदर्शी, जबकि मास्की में बुद्ध शाक्य कहा गया है। अशोक के नाम का उल्लेख चार अभिलेखों में मिलता है। ये अभिलेख हैं मास्की, गुर्जरा, नेत्तूर और उड़ेगोलम। जूनागढ़ के अभिलेख रुद्रदामन में भी अशोक का नाम है। सम्राट अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग पर उनके विजय का उल्लेख करता है? ए प्रथम, बी चतुर्थ, सी दसवें या डी तेरहवें। इसका सही आंसर है डी तेरहवें। अशोक के कौन से शिलालेख में ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं किया गया था? A Sarnath, B Shahbazgarhi, C Dhauli या डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है बी शहबाजगढ़ी। निम्नलिखित में से कौन मौर्य कला का सर्वोत्तम प्रतिमान कौन सा है? ए स्तंभ, बी स्तूप, सी चैत्य, डी बारादरी। इसका सही आंसर है ए स्तंभ।
निम्नलिखित में से कौन सा अशोक के साम्राज्याधीन नहीं था? A Kashmir, B Gurjar, C Karnataka, D Kamrup. इसका सही आंसर है डी कामरूप। कामरूप असम का पुराना नाम है, जहां पर अशोक का साम्राज्य विस्तारित नहीं था। बृहत सांची स्तूप किस काल से संबंधित है? ए कुषाण काल, बी गुप्त काल, सी हर्षवर्धन काल या डी मौर्य काल। इसका सही आंसर है डी मौर्य काल। खगोलविद वराहमिहिर और कवि कालिदास किसके दरबार का हिस्सा थे? A A Vikramaditya, B Bimbisara, C Bindusara या डी पृथ्वीराज चौहान। इसका सही आंसर है ए विक्रमादित्य। विक्रम संवत प्रारंभ हुआ ए संतावन ईसा पूर्व, बी अठहत्तर ईसा पूर्व, सी संतावन ईस्वी या डी अठहत्तर ईस्वी। इसका सही आंसर है ए संतावन ईसा पूर्व। जो विक्रम संवत है वो संतावन ईसा पूर्व विक्रमादित्य के के शासनकाल से स्टार्ट हुआ था। विक्रमादित्य ने इसे स्टार्ट किया था। शक संवत अठहत्तर ईस्वी से इसको स्टार्ट करने वाले कनिष्क थे। हिजरी संवत 622 ईस्वी इसको हज़रत मोहम्मद साहब ने स्टार्ट किया था। हर्षवर्धन ने पांच इंडीज को अपने नियंत्रण में लिया। इनमें से कौन सा इंडीज था? ए पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बिहार और जयपुर, बी पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बिहार और उड़ीसा, सी पंजाब, कन्नौज, बंगाल, उत्तर प्रदेश और उड़ीसा, ये डी राजस्थान, कन्नौज, बंगाल, बिहार और उड़ीसा। इसका सही आंसर है बी पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बिहार और उड़ीसा। वह स्थल जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था। A Kashi, B Prayag, C Ayodhya या डी सारनाथ। इसका सही आंसर है बी प्रयाग।
कन्नौज से पूर्व हर्षवर्धन कहाँ का शासक था? A Kaushambi, B Kushinagar, C Shravasti या डी थानेश्वर। इसका सही आंसर है डी थानेश्वर। बारहवीं शताब्दी के आरंभ में दिल्ली पर किसका शासन था? ए तोमर वंश, बी खिलजी वंश, सी सैयद वंश, डी तुगलक वंश। इसका सही आंसर है ए तोमर वंश। जयचंद के विश्वासघात के कारण पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई। कालांतर में जयचंद कहाँ और कब मारा गया? ए तराइन ग्यारह सौ बानवे, बी चंदावर ग्यारह सौ तिरानवे, सी कन्नौज ग्यारह सौ चौरानवे या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है बी चंदावर ग्यारह सौ तिरानवे। निम्न में से कौन से वंश ने भारत के दक्षिण भाग पर शासन नहीं किया? ए चेर, बी पांड, सी राजपूत या डी चोला। इसका सही आंसर है सी राजपूत। पाल साम्राज्य भारत के किस हिस्से से संबंधित है? ए पश्चिमी, बी पूर्वी, सी दक्षिणी या डी उत्तरी। इसका सही आंसर है बी पूर्वी। पाल वंश का पहला शासक कौन था? A Devpal, B Rampal, C Gopal या डी महिपाल। इसका सही आंसर है सी गोपाल। पाल वंश का संस्थापक गोपाल था।